भोजपुरी इंडस्ट्री में अक्सर लड़कियों को लेकर एक बात कही जाती है। भोजपुरी में काम करने वाली लड़कियों के लिए कहा जाता है कि जब तक आप अपने प्रोड्यूसर्स के साथ सोइएगा नहीं, तब तक आपको काम नहीं मिलेगा। जब तक आप अपने एक्टर को अपने साथ मनमानी नहीं करने दीजिएगा, तब तक आप इंडस्ट्री में आगे नहीं बढ़ पाएंगी। जब तक आप किसी के साथ बेड शेयर नहीं करिएगा, तब तक आप भोजपुरी में बड़ी एक्ट्रेस नहीं बन पाएंगी। यानी आप अगर लड़की हैं, आप भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने की इच्छा रखती हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री से ही अपने करियर की शुरुआत करना चाहती हैं, तो आपको भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने वाले एक्टर और प्रोड्यूसर को अपने साथ मनमानी करने देना होगा। न चाहते हुए भी अपने शरीर को उनके लिए समर्पित करना होगा। आपके साथ जबरदस्ती होगा तब भी आपको चुप रहना होगा। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है, ये हम आपको आज एक वीडियो में बताएंगे। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने के लिए आपको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, कैसे कैसी बातें सुननी पड़ेगी, कैसे कैसे लोगों का टच बर्दाश्त करना होगा, किन किन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में हम भोजपुरी इंडस्ट्री की सच्चाई बताएंगे, जिसको सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। हम बताएंगे कि यदि आप हीरोइन बनने का सपना रखती हैं तो आपको किन किन रास्तों से गुजरना पड़ेगा, आपके साथ कैसी कैसी हरकतें होंगी, कैसे कैसे कपड़े पहनने होंगे, कौन कौन आपके साथ जबरदस्ती करेगा, कैसे आपको मजबूर किया जाएगा, मना करने पर कैसे आपको धमकी दिया जाएगा, कौन कौन आपके साथ सोना चाहेगा, ये सब हम आज की वीडियो में पर्दाफाश करेंगे। आज की वीडियो में भोजपुरी इंडस्ट्री की सच्चाई बताएंगे और ये सच्चाई वो सच्चाई है जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और आपको भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने वाले कलाकारों से घिन होने लगेगा। आज हम आपको एक ऐसी कहानी बताएंगे जिसको सुनने के बाद अगर आपके अंदर इंसानियत होगी तो आप सहम जाएंगे, आप चकित रह जाएंगे। तो आज का वीडियो उन लड़कियों के लिए है जो भोजपुरी इंडस्ट्री में अपने सपने को पूरा करने आती हैं और कैसे आशा और विश्वास के साथ अपना करियर बनाने आती हैं, लेकिन कैसे वो कास्टिंग काउच की शिकार हो जाती हैं। और अफसोस कि भोजपुरी के सो कॉल्ड बड़े एक्टर और प्रोड्यूसर उनको हीरोइन बनाने का लालच देकर उनको अपने जाल में ऐसे फंसाते हैं, उनको ऐसे मजबूर करते हैं कि इन मासूम लड़कियों का सपना पूरा हो या ना हो, लेकिन इन भोजपुरी कलाकारों का बेड गरम जरूर हो जाता है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ हैं कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम आपको पवन सिंह का वो गाना सुनाते हैं जो आज से लगभग 10-12 साल पहले आया था, जिसमें पवन सिंह गाए थे कि हीरोइन बने के यदि देखा ताड़ू सपना तो एक बात मन में बैठा ल तू अपना, कपड़ा उतारे पड़ी, ढोड़ी देखावे पड़ी, पहने के पड़ी बबी मिनी स्कर्ट, यदि बाड़ू तैयार बबी बोला फटाफट। आप इस गाने को जब ध्यान से सुनिएगा तो आपको समझ आएगा कि पवन सिंह ने आज से करीब 10-12 साल पहले ही कैसे भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने की शर्तों को बता दिया था।
पवन सिंह ने अपने इस गाने में हीरोइन बनने का शॉर्टकट तरीका बताया था। पवन सिंह ने एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि यदि आप लड़की हैं और आपको हीरोइन बनना है तो आपको अपने दिमाग में ये एकदम डाल लेना होगा कि आपको अपने कपड़े उतारने होंगे, अपना ढोड़ी दिखाना होगा, मिनी स्कर्ट पहनना होगा, भोजपुरी में काम करने वाले निर्माता और निर्देशक को कैसे खुश करना होगा, तब जाकर आप फेमस होंगी और आपको लोग मुंबई जैसे शहर में भी जानने लगेंगे। और तो और पवन सिंह ने अपने गाने में लड़कियों को अपना मंजिल पाने का शॉर्टकट तरीका बताया और वो शॉर्टकट तरीका क्या है ये आप भी समझ गए होंगे। आगे पवन सिंह बताते हैं कि अगर आप इन शर्तों को मान लेते हैं तो चारों तरफ आपकी ही फिल्में लगेंगी, आप रातों रात स्टार बन जाइएगा, फिर आपके पीछे लोगों की लाइन लगेगी, आपकी किस्मत जग जाएगी, आप फिल्मों के लिए साइन करने लगेंगी। तो आपने काफी अच्छे से समझ लिया होगा कि भोजपुरी इंडस्ट्री में एंट्री करने से पहले की शर्तें क्या हैं। अब हम आपको बताएंगे कि एंट्री कर लेने के बाद हीरोइनों के साथ क्या-क्या किया जाता है, कैसे उनके साथ जबरदस्ती होता है, अपने साथ जबरदस्ती सुलाने के लिए कैसे उनको मजबूर किया जाता है। तो हम आपको एक कहानी सुनाते हैं भोजपुरी मॉडल गुड़िया हलचल की, जो आज से कुछ दिन पहले पटना के वैशाली जिले में अपने एल्बम सॉन्ग की शूटिंग के लिए गई थी। गुड़िया बताती हैं कि वो शाम में ही अपने एक दोस्त के साथ वैशाली पहुंच गई थी। रात ज्यादा हो जाने की वजह से, तबीयत खराब होने की वजह से गुड़िया रात में सेट पर जाने से मना कर देती हैं। उसके बाद गुड़िया सुबह शूटिंग के लिए सेट पर जाती हैं। आपको बता दें कि गुड़िया जिस भोजपुरी एक्टर के एल्बम की शूटिंग करने के लिए गई थी, उस एक्टर का नाम था वीरू कृष्णावंशी, जो भोजपुरी एल्बम के लिए काम करते हैं। आगे गुड़िया अपने इंटरव्यू में बताती हैं कि वीरू और गुड़िया अपने गाने की शूटिंग कर रहे होते हैं। बीच-बीच में कोरियोग्राफर इन दोनों को डांस स्टेप बताता है, जिसमें एक्टर को गुड़िया का हाथ पकड़कर हल्का सा हक करना होता है। लेकिन गुड़िया बताती हैं कि एक्टर वीरू जानबूझकर दौड़ कर आते हैं और गुड़िया का हाथ पकड़कर उनको जोर से पकड़ लेते हैं और जबरदस्ती उनको चुम्मा लेने लगते हैं। हालांकि ये पहली बार था तो गुड़िया चुप रह जाती हैं। उसके बाद हद तब हो जाती है जब गुड़िया बताती हैं कि कोरियोग्राफर जानबूझकर वीरू को डांस स्टेप बताता है और आपको एक्ट्रेस यानी गुड़िया हलचल को गोद में उठाने के लिए कहता है और मिट्टी में लिटाकर गर्दन पर चुम्मा लेने के लिए कहता है। एक्ट्रेस गुड़िया हलचल इतना सुनते ही अनकंफर्टेबल हो जाती हैं और कोरियोग्राफर से ये स्टेप करने से मना कर देती हैं और स्टेप चेंज करने को कहती हैं। उसके बाद कोरियोग्राफर ये स्टेप हटा देते हैं और एक्टर को दूसरा स्टेप देते हैं, जिसमें वीरू को एक पेड़ के पीछे से आकर गुड़िया हलचल का हाथ पकड़ना होता है। और गुड़िया आगे बताती हैं कि एक्टर वीरू कोरियोग्राफर और प्रोड्यूसर के सामने तो हाथ पकड़ते हैं, लेकिन उनको जैसे ही मौका मिलता है उसके बाद वो पीछे से आकर जबरदस्ती उनका हाथ पकड़ते हैं और उनको अपनी बाहों में भरने लगते हैं। यानी वीरू एक बार फिर गुड़िया हलचल के साथ जबरदस्ती करते हैं। उसके बाद गुड़िया बताती है कि कोरियोग्राफर एक्टर वीरू को डांटते हैं और कहते हैं कि हम आपको जो स्टेप बता रहे हैं आप वही करिए, लड़की अभी नहीं है, उसको अपने किसी भी हरकत से अनकंफर्टेबल मत करिए। उसके बाद एक्टर वीरू आगे गुड़िया हलचल से कहते हैं कि मुझे अपने गाने के थंबनेल के लिए एक फोटो लेना है, तो गुड़िया कहती हैं कि ठीक है आइए, हम आपके बगल में खड़े हो जाते हैं और आप अपने थंबनेल के लिए एक फोटो ले लीजिए। तो एक्टर वीरू किशन मना करते हुए कहते हैं कि नहीं, गाने में चुम्मा का जिक्र है तो हम तुमको चुम्मा लेंगे और वही फोटो थंबनेल में लगेगा, तब जाकर पब्लिक देखेगा। और आगे जो गुड़िया के साथ हुआ वो सच में हैरान कर देने वाला था। चुम्मा वाला सीन करने से मना करने के बाद गुड़िया को घेर लिया जाता है। जी हाँ, गुड़िया आगे बताती हैं कि चार पांच आदमी आते हैं और मुझे घेर कर कहते हैं कि चुम्मा तो तुमको देना ही पड़ेगा, तुम मना कैसे कर सकती हो। इसके बाद वो लोग गुड़िया को धमकाते हुए कहते हैं कि तुम मेरे जिले में, मेरे एरिया में आकर हमसे ही रंगदारी करोगी। यानी गुड़िया की माने तो गुड़िया के साथ वहां उपस्थित सारे लोग जबरदस्ती करने लगते हैं। गुड़िया से वो सारे सीन कराना चाहते थे जो गुड़िया हलचल करने से मना कर देती हैं। इसके बाद गुड़िया को वहां जलील किया जाता है और केसरा वाली कहकर उनकी बेइज्जती की जाती है। गुड़िया के लिए अपशब्द कहा जाता है। गुड़िया को ना काम का पैसा दिया जाता है, ना ही उनके किराए का, और तो और गुड़िया को खाना भी नहीं खिलाया जाता है। उसके बाद गुड़िया हलचल अपना सारा सामान पैक करके वापस चली जाती हैं। तो अब आपको भी समझ आ गया होगा कि भोजपुरी इंडस्ट्री की सच्चाई क्या है, कैसे यहाँ पर हीरोइन के साथ जबरदस्ती किया जाता है, चुम्मा देने के लिए उनको मजबूर किया जाता है और मना करने पर उनको कैसे घेर कर धमकी दिया जाता है, और तो और आपको आपके मेहनत का पैसा भी नहीं दिया जाता है। खैर, तो ये थी भोजपुरी इंडस्ट्री की सच्चाई। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।